जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे नवंबर माह 2019 के कन्या राशिफल के बारे में। कन्या राशि के लोगों के लिए जानेंगे नवंबर माह में इनकी शिक्षा के बारे में, व्यापार के बारे में, स्वास्थ्य के बारे में, पारिवारिक जीवन, प्रेम संबंध और करियर सभी के बारे में जानेंगे विस्तार से। तो आपसे निवेदन है, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि हमारी आने वाली सभी वीडियोज की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। तो चलिए जानते हैं सबसे पहले कि इस महीने में कौन-कौन से ग्रह अपनी राशि परिवर्तित करने वाले हैं और इन ग्रहों का असर आपके जीवन पर कैसा होने वाला है। तो दोस्तों, सबसे पहले जानते हैं कि बृहस्पति देव इस महीने अपनी राशि परिवर्तित करेंगे। बृहस्पति 5 नवंबर को धनु राशि में गोचर करने वाले हैं, जो लगभग एक वर्ष में अपनी राशि परिवर्तित करते हैं। वहीं बुध का भी राशि परिवर्तन होगा। बुध तुला राशि में परिवर्तन करेंगे 7 नवंबर को और मंगल 10 नवंबर को तुला राशि में गोचर करेंगे। वहीं सूर्य 17 नवंबर को वृश्चिक राशि में गोचर करेंगे और शुक्रदेव 21 नवंबर को धनु राशि में गोचर करेंगे। तो जब भी कोई ग्रह राशि परिवर्तित करता है तो उसका असर हमारे जीवन पर पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों ही तरह का देखने को मिलता है और ये सभी कुंडली के आधार पर, ग्रहों की स्थितियों के आधार पर होता है। तो चलिए जानते हैं कि कन्या राशि के लिए ये सभी ग्रह उनके लिए क्या खुशियाँ लाए हैं और क्या सावधानियाँ लेकर आए हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं हम कि कन्या राशि के बारे में। कन्या शुक्र का ये परिवर्तन कन्या राशि के लिए कैसा समय लेकर आएगा? तो 21 नवंबर को शुक्र देव अपनी राशि परिवर्तित करेंगे और कन्या राशि के लिए यह गोचर इनके चौथे भाव में होगा। ये स्थिति आपके लिए बेहद अनुकूल साबित होने वाली है। यदि हम पारिवारिक जीवन की बात करें तो इस गोचर काल के दौरान आपके परिवार में नई खुशियाँ आएंगी। माता-पिता, भाई-बहनों के साथ आप अच्छा वक्त गुजार पाएंगे और शुक्र के इस प्रभाव से आपके भौतिक सुखों में वृद्धि होती हुई दिखाई देगी। इस अवधि में आप परिवार के लिए कोई वाहन या फिर कोई महंगी वस्तु भी खरीद सकते हैं। आर्थिक रूप से देखें तो इस दौरान आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत ज़रूर होगी, लेकिन व्यर्थ की चीज़ों पर धन का खर्चा भी आपके लिए होगा, जो यहाँ आपको थोड़ा सावधान रखना है। और रियल एस्टेट प्रॉपर्टी के क्षेत्र में निवेश करना आपके लिए इस समय फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। स्वास्थ्य के लिहाज से देखें तो शुक्र का ये गोचर आपके लिए बहुत ही बेहतर रहेगा। एक तरफ जहां आप शारीरिक रूप से खुद को ऊर्जावान महसूस करेंगे, दूसरी तरफ आपको लंबे समय से चले आ रहे मानसिक तनाव से भी छुटकारा मिल सकता है। कामकाजी लोगों को कार्यक्षेत्र में अपनी प्रतिभा को साबित करने का विशेष अवसर प्राप्त होगा। आपके उच्च अधिकारी आपके काम से प्रसन्न होंगे।
और आपको उनका भरपूर साथ भी मिलेगा। यदि आप सरकारी नौकरी करते हैं तो इस समय आपका तबादला किसी ऐसी जगह पर हो सकता है जहां आप काफ़ी लंबे समय से उस जगह का इंतज़ार कर रहे थे। तो ये शुक्र बहुत ही फलदायी रहेगा। आपके वैवाहिक जीवन में भी शुभ फलों की प्राप्ति होगी। शादीशुदा जातक इस समय अपने जीवन साथी के साथ किसी अच्छी जगह पर घूमने जा सकते हैं। प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे छात्रों को इस गोचर काल में बहुत अधिक शुभ फल प्राप्त होंगे। जिस चीज़ के लिए आप जी जान से मेहनत कर रहे हैं उसमें आपको मन मुताबिक सफलता मिल सकती है। आपके लिए शुक्र का ये गोचर विशेष रूप से फलदायी रहेगा। अब बात करते हैं सूर्य की, तो 17 नवंबर को सूर्यदेव अपनी राशि परिवर्तित करेंगे और कन्या राशि की बात करें तो कन्या के लिए यह परिवर्तन तीसरे भाव में होने वाला है और इस भाव से हम साहस को देखते हैं, पराक्रम को देखते हैं, छोटे भाई बहनों को देखते हैं। तो सूर्य का ये गोचर आपके उन कामों को बड़ी ही आसानी से पूरा करवा पाएगा जिन कामों में आपको देरी हो रही थी या अटके हुए थे या काफ़ी समय से दिक्कतें आ रही थी। आप अपने लक्ष्य के प्रति आगे बढ़ते जाएंगे। आपके विरोधी आपको नीचा दिखाने की कोशिश कर सकते हैं, लेकिन इनमें इनको इसमें सफलता नहीं मिलेगी। आप अपने विरोधियों पर इस समय हावी रहेंगे। आर्थिक पक्ष की बात करें तो ये समय आपके लिए अनुकूल है। धन को संचित करने के लिए बीते समय में जो आपने ज़रूरी फैसले लिए थे, आपने निवेश किए थे, उनका लाभ अब आपको प्राप्त होगा। इस समय आपकी धार्मिक भावनाएं भी उभर कर सामने आएंगी और आप अपने घर में कोई धार्मिक कार्य भी करवा सकते हैं। वहीं नौकरी पेशा से जुड़े लोगों को इस समय काम के सिलसिले में यात्राएं भी करनी पड़ सकती हैं। इस समय में आपकी मुलाकात समाज के कुछ प्रतिष्ठित लोगों से हो सकती है और छात्रों का समय का सदुपयोग आप छात्रों को अपने समय का सदुपयोग ज़रूर करना चाहिए, जिससे वो सही समय पर सही निर्णय, सही एजुकेशन प्राप्त कर सकें। घर वालों और दोस्तों को आप समय दें, लेकिन इतना भी नहीं कि आपकी पढ़ाई में कमी आ जाए। तो अपनी पढ़ाई की तरफ आपको इस समय ज़्यादा ध्यान रखना है, तभी आप कामयाब हो पाएंगे। अब बात करते हैं मंगल ग्रह की, तो 10 नवंबर को मंगल अपनी राशि परिवर्तित करेंगे और कन्या राशि के लिए ये गोचर इनके दूसरे भाव में होगा। हमारी कुंडली में जो दूसरा भाव होता है वो कुटुंब का भाव होता है, धन का भाव होता है, वाणी का भाव होता है, प्रारंभिक शिक्षा का भाव होता है। इस दौरान आपकी वाणी में मधुरता रहेगी, लेकिन ये संभव है कि आपकी वाणी में मंगल के प्रभाव से थोड़ी कटुता भी आए, क्योंकि मंगल का प्रभाव भी आपके ऊपर रहने वाला है, जिससे आप अपनी वाणी के जरिए कार्यक्षेत्र में बाधाएं ला सकते हैं। तो वाणी पर थोड़ा सा नियंत्रण करके आपको चलना होगा, क्रोध पर आपको नियंत्रण करना होगा, वरना अपने कार्यक्षेत्र में सीनियर्स के साथ किसी बात को लेकर आपकी कहा सुनी हो सकती है, बहसबाजी हो सकती है। इसलिए ऐसा कोई कार्य ना करें जिससे कि बॉस या फिर आपके वरिष्ठ अधिकारी आप पर नाराज हों, इसलिए गुस्से को काबू में रखें।
आर्थिक रूप से देखें तो इस समय आपको अप्रत्याशित लाभ ज़रूर होगा। परिवार के सदस्यों से आपका विवाद हो सकता है, तो इस ऐसी कोई स्थिति आपको दिखती है तो वहाँ खुद को शांत रखने की कोशिश करें। अगर आपसे किसी प्रकार की गलती हो जाए तो उसको स्वीकार करने की भी हिम्मत करें। परिवार के सदस्यों को स्वास्थ्य संबंधी परेशानियाँ हो सकती हैं, लेकिन ज़्यादा बड़ी बात नहीं है, छोटी मोटी परेशानी होगी। लेकिन सबसे बड़ी चीज़ है कि आपको इस समय अपनी वाणी पर नियंत्रण रखना होगा, अपने क्रोध पर नियंत्रण रखना होगा। ये समय आपके लिए आर्थिक रूप से बहुत अधिक फलदायी साबित रहने वाला है। अब हम बात करेंगे बुध ग्रह की। तो बुध देव सात अक्टूबर को अपनी राशि परिवर्तित करेंगे और ये आपकी ही राशि के स्वामी हैं। साथ ही साथ आपके दसम भाव पर भी आधिपत्य रखते हैं। तो ये परिवर्तन आपके दूसरे भाव में होगा। दूसरा भाव वाणी का भाव, भोजन का भाव कि हम कैसा भोजन खाते हैं, कैसी वाणी बोलते हैं, ये सब कुछ बताता है और हमारे कुटुंब के बारे में बताता है, हमारे संचित धन के बारे में बताता है। तो इस भाव में वक्री बुध का गोचर करना आपके लिए थोड़ी कड़वाहट पैदा कर सकता है। जैसा कि अभी कहा कि आ, मंगल और आ, बुध दोनों ही आपके दूसरे भाव में आएँगे। तो मंगल का प्रभाव है कि वह लाल ग्रह है और ऊर्जावान ग्रह है, तो आपके अंदर इसमें थोड़ी ऊर्जा ज़्यादा होगी, मन चिड़चिड़ाहट रहेगा। तो यहाँ आपको इस चीज़ में थोड़ी सावधानी रहेगी, वरना आपकी वाणी के ज़रिए पारिवारिक संबंधों में कड़वाहट रह सकती है। तो इस बात का आपको खास तौर पर ध्यान रखना है, जिससे कि परिवार का वातावरण अशांतिपूर्ण ना हो। हालाँकि आर्थिक रूप से ये आपके लिए अच्छा रहेगा, धन लाभ होने की अच्छी स्थितियाँ आपके लिए बनेंगी, कई कार्य आपके लिए ऐसे निकल कर आएँगे कि जो आपको बेहतर लाभ दे सकते हैं और जो पैसा आप इस समय कमाएँगे वो बैंक बैलेंस के रूप में आपके पास इकट्ठा भी होगा। तो कोई ऐसा इस समय कार्य कर सकते हैं जिसकी वजह से परिवार के लोगों में आपकी इमेज अच्छी बन सकती है, लेकिन वाणी पर नियंत्रण सबसे ज़्यादा ज़रूरी यहाँ है। इस समय आपका सेंस ऑफ ह्यूमर आपको भीड़ में सबसे अलग दिखाएगा, लोग आपके प्रति आकर्षित भी होंगे, तो ये परिवर्तन आपके लिए बेहतर होगा। अब हम बृहस्पति की बात करें तो इस महीने बृहस्पति ग्रह इस महीने की शुरुआत में ही राशि परिवर्तित करेंगे। पाँच नवंबर को बृहस्पति राशि परिवर्तित करेंगे और धनु राशि में प्रवेश करेंगे। और बृहस्पति ग्रह दर्शन, धर्म और ज्ञान के कारक माने जाते हैं, जो परिवर्तन आपके चौथे भाव में होगा। चौथे भाव में होने से ये आप बृहस्पति जो है आपके सप्तम भाव के स्वामी भी हैं, जो बेहद शुभ होता है, सुख भाव को कहा जाता है। तो बृहस्पति आपके सुख देव के, सुख भाव के स्वामी हैं और इस भाव से हम मातृपक्ष का भी विचार करते हैं। तो यहाँ चतुर्थ भाव में बृहस्पति देव के आने से अपने माता पिता के साथ संबंध आपके थोड़े खराब हो सकते हैं, मतभेद हो सकता है, तो यहाँ थोड़ा सावधानी रखें। लेकिन आर्थिक स्थिति में आपके लिए बृहस्पति का ये गोचर अच्छा रहेगा। आप अपनी किसी भी प्रकार की स्थिति से बाहर निकल कर आएँगे और जो आप चाहते हैं, अगर आप चाहते हैं कि सब कुछ ठीक हो तो आप सब कुछ ठीक कर सकते हैं। इसलिए लोगों के साथ बैठकर बात करें जिससे किसी भी प्रकार का मतभेद है तो वह समाप्त हो जाए। इस दौरान अध्यात्म के प्रति आपका झुकाव बढ़ेगा। आप धार्मिक कार्य में कर्मों में भी हिस्सा लेंगे। किसी आध्यात्मिक गुरु की शरण में भी जा सकते हैं। स्वास्थ्य बेहतर बना रहेगा और उसको बेहतर बनाने के लिए आप प्रयास भी करेंगे। सरकारी नौकरी में कार्य कर रहे लोग अपने काम के ज़रिए लोगों को चौंका भी सकते हैं। छात्रों के लिए ये समय अच्छा रहेगा। अगर आपको शिक्षा के क्षेत्र में परेशानी आ रही है तो अपने गुरुजनों का परामर्श लेना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि ये समय आपके गुरुजन आपकी बहुत मदद कर सकते हैं और आपको आगे ले जाने में मदद कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये था नवंबर का कन्या राशिफल। और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।